हाव रूफीक्स सैमसंग M01 एस एरफोन नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है एरफोन के इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्फ कैसे ने नहीं कर सकते हैं टीक है एस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को दोस्तों अन तक देखें जो भी सॉल्फ करें तो यहां पर जो प्रॉब्लम है वो लगबग solve हो जाएगा ठीक है तो वीडियो के सारां तक बने रही है अपने problem को solve करने के लिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करें अगर आप online पेसा कमा ना चाते तो वीडियो description पर link आपको मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों एयरफोन के related अगर problem होते हैं तो भी दोस्तों आपकी जो एयरफोन का जेक है ठीक है जहाँ पर एयरफोन प्लक करते हैं तो उसका problem हो सकते है या फिर की एरफ़ोन जो टूटा हुआ हो सकते तो उसके तो उसके वज्च अगर स्वल्फ हो जाता है ठीक है न्यों एरफॉन के साथ ठीक हैं अगर नहीं कर रहे तो एक एयरोध लेकर अपना शब्क ही अबहें सब्सक्राइब कने एक एक एंपहल करने का हुलड रहत रहतें तो एयर strict буट कि तो सब्सक्रावर्ण करने कीुशिश करें ठीक हैं एंडेंट दुबारा से चेक करके ट्राइ कीजिए ने तो इससे दोस्तों कई बर काम बन जाते और आपका प्रॉब्लम हो जाते आपको इयरफोन का जयक्स करके उसको आप जोस्तों जोर से प्लग इन और प्लाग-आउट कर गर दिखिये यहां पर क्या वर क्या हो जाते से काम बन जाते ठीक है तो थोरा जोर से आप और फास्ट से अपना जो एयएरफोन है उसको plug-in कीज़े और plug-out कर दिजिए यानिकी insert करना है और यहाँ पर निकाल लेना हिए ठीक है तो इतना करके देख सकते दोस्तों आप यह सब दोस्तों एक basic solution है जो कि आप try करके देख सकते हैं यहापे तो इन सब दोस्तों basic solution के मदद से कई वर एरफोन के related जो है problem solve हो जाते हैं आपको टुटा हुआ एरफोन वगरा use नहीं करना है ठीक है वरना आपको उससे problem हो सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों अगर कुछ भी problem रहा तो fix हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ sound setting भी जो ही मिल जाएगा sound vibration के अंदर पर जाके अगर आप चेक करते sound qualities वगरा आपको एरफोन का यहाँ पर मिल जाएगा तो आप वह सब enable करके try करने enable करके use करके देखें आपके sound adaptation को ठीक है सारे साथ में दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं आप सौफियर अपडेट करके देखें आपने मोबाइल का अगर सौफियर अपडेट वर्जिन नहीं है तो सौफियर अपडेट करके देखें उसके बाद एरफोन को यूज़ करके देखें अगर कुछ भी ब्लूटुट को बन करके एरफोन प्लग करके देखें तो इससे कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होना चाहिए तो इस तरह के से दोस्तों फिक्स होगा आपका एरफोन प्रॉब्लम बाइए इनी चांस अगर सारे सौलुशन आप ट्राइब कर रहे ठीक है फिर भी नहीं हो हो रहे प्रॉब्लम सौल्फ तो यहां पर दोस्तों आपका जो एरफोन जाके वह खराब हो चुका होगा ठीक है तो हाड़वेर के रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकते हैं तो आपको यही जो सौलुशन यही जो प्रोसेस हैं फॉलो करना पड़ते तो उसके बाद जाके आपक एरफोन प्रॉब्लम्स को उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंने होगा तैंक्स वर वाचिंग